लेटेस्ट साउथ मुवी अपडेट्स, हिंती डव मुवी अपडेट्स, साउथ मुवी रिव्यूज और साउथ मुवी डायलोग ट्रांसलेशन्स के लिए आज ही सस्क्राइब कीजिए क्रेजी फॉर मुवी चैनल को और इस बेल आइकन को दबाईए वल्कम फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है क्रेजी फॉर मुवी समें दोस्तों जब हम कभी कोई मुवी देखते हैं और हमें वो मुवी बहुत पसंद आती है तब हमारे मन में एक खयाल जरूर आता है कि यार ये मुवी तो सूपर हिट होगी बहुत पैसे कमाये होंगे इस म तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऐसी ही पांच फिल्मों के बारे में जो साउथ में तो फ्लॉप या एवरेज रही कमाई के मामले में पर उन मुवीस को हिंडी डव वर्जन में यहाँ पे फैंस ने बहुती पसंद किया क्यूंकि सही माईने में व और वहीं पर यह फिल्म साउथ में बहुत बड़ी फ्लॉप साबित हुई थी विकीपीडिया के हिसाब से इस मुवी का बजट कुछ 37 करोर के आसपास का था और इस मुवी ने 40 करोर की कमाई की थी पर अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तब आपको वहां की लोकल वेब पर शायद साउथ इंडियन फैंस ने इस मुवी के ट्रेलर को देखके इस फिल्म से कुछ और ही आशाए रखी थी मेरे हिसाब से तो ये फिल्म एक हिट होनी चाहिए थी पर ऐसा नहीं हुआ इस लिस्ट में दूसरे नंबर पे आती है 2014 की सूरिया और समानता स्टारर मुवी अंजन इस मुवी के फ्लॉप होने की सबसे बड़ी वज़ा थी इस मुवी के लिए क्रिटिक्स के बहुत ही खराब रिव्यू और ओडियन्स के बीच में इस मुवी के नेगेटिव हुमर्स पर जो भी हो हम हिंदी डव फैंस और सूरिया के जो साउथ फैंस है उनको ये मुवी बहुत ही पसंद आई थी इस लिस्ट में अगला नाम आता है नितिन की लेटेस फिल्म लाइका इस साल 2017 में रिलीज हुई इस फिल्म को फ्लॉप नहीं साउथ में डिजास्टर डिक्लायर कर दिया गया है जी है दोस्तों कुछ 27 करोर की बजट में बनी इस मुवी ने अपने पहले ही दिन 5 करोर रुपे कमाये थे वहीं ये फिल्म सिर्फ 18 करोर के lifetime collection पे जाके रुख गई थी जहां इस फिल्म के Hindi dub rights और digital rights को कुछ 4 करोर में बेचे गये थे और इस फिल्म के satellite rights को 6 करोर में बेचे गये थे जहां South वाले इस फिल्म को एक disaster बोल रहे है वहीं हिंदी डफ फैंस को ये फिल्ब बहुती पसंदारी है जिनमें मैं भी शामिर हूँ इस मूवी के इतने बड़े फ्लॉप होने की एक और वजे थी वो था इस मूवी का बॉक्स ओफिस क्लैश आपको बता दे दोस्तों की लाई के साथ एक दो और फिल्में रिलीज हुई थी एक थी नेनु राजू नेनु मंत्री और जय जान की नायका और इस रेस में राणा दगुबती की फिल्म नेनु राजु नेनु मंत्री ने बाकी दोनों फिल्मों को काफी पीछे छोड़ दिया था अब आने वाली जो दो मूवी है वो दोनों ही मूवी एक ही हिरो की है और मुझे दिल से इस सुपरस्टार के लिए बहुत ही बुरा लगता है जब जब स्टार ने कभी कुछ हट के मूवी बनाई है तब तब साउथ के ओडियंस ने उन मूवी को पसंद नहीं किया है जबकि वो सारी ही फिल्मों को हिंदी ड़ फैन्स काफी ज़्यादा पसंद करते हैं जी हाँ दोस्तों शायद आप लोगोंने समझी लिया होगा मैं बात कर रहा हूँ सुपरस्टार महेश बाबू की हमारे इस लिस्ट में अगला नाम आता है 2010 की महेश बाबू की फैन्टेसी एक्शन कॉमेडी फिल्म जिगर कलेजा की महेश बाबू की इस फिल्म को क्रिटिक्स में तो बहुत ही अच्छे रिव्यू दिये थे और ना जाने क्यों टेलेवू आडियंस को ये मूवी बिल्कुल पसंद नहीं आई थी बात करें इस मूवी की स्टोरी, कॉंसेप्ट, महेश बाबू की एक्टिंग और डायलोग डिलिवरी की तो इस मूवी में वो हर बात थी जो इस मूवी को एक ब्लॉक बस्टर मूवी बना सकती थी पर 40 कडोर की लागत से बनी इस मूवी ने आंधर प्रदेश में 14 कडोर और वर्ल्ड वाइड 18 कडोर ही कमाई कर पाई थी और ये मूवी आज भी महेश बाबू फैन्स और हिंदी डर फैन्स के फेवरेट मूवी की लिस्ट में जरूर आती है इस लिस्ट में जो लास्ट मूवी है वो सबसे ज़्यादा शौक करने वाली है जी हाँ दोस्तों ये मूवी है 2014 की महेश बाबू की साइकलोजिकल ठ्रिलर फिल्म वन जिसका हिंदी में नाम था एक कदम 2014 में सू कुमार ने एक ऐसी मूवी बना के दिखाई थी जो तेलगू सिनिमा को बहुत उंचाई पे ले जाती और वहाँ की वाडियंस को शायद ये मूवी समझी नहीं हाई या फिर उनने इस मूवी की ट्रेलर को देखके कुछ और ही सोच लिया था इसलिए शायद 70 कड़ों की लागत से बनी इस फिल्म ने जहां आपने पहले ही दिन 29 से 30 कड़ों रुपे का बिजनेस किया था और इस मूवी का लाइफ टाइम इंडिया कलेक्शन 44 कड़ों रुपीस पे जाके रुख गया था और इस मूवी ने worldwide कुछ 85 कड़ों रुपीस का बिजनेस किया था इस मूवी को आज भी इंडिया की बेस्ट साइकलोंजिकल थ्रिलर फिल्म माना जाता है और ये फिल्म दुनिया की टॉप 20 बेस्ट साइकलोंजिकल थ्रिलर फिल्म में भी शामिल है इन मूवी के box office report को देखके काफी शौक लगता है क्योंकि ये सारी मूवी हगदार थी एक blockbuster मूवी कहलाने की पर ये सारी मूवी फ्लॉप रह गई आप हमें comment box में जरूर बताईएगा कि आपको इन में से कौन सी मूवी सबसे ज़्यादा पसंद है और आपको क्या लगता है कि इन में से कौन सी मूवी को एक hit होना चाहिए था उमीद करते हैं दोस्तों आज का हमारे वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया होते से like और share जरूर करिएगा मिलते हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर